Hello civil engineers and my dear students, उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे और इस इंडस्ट्री के अंदर कुछ बहुत सा अच्छा और शानदार कर रहे होंगे। दोस्तों, मैं अहमद हुसैन आपको हमारे REINFORCE के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे तहे दिल से स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज हम फिर से आ गए एक और नया वीडियो लेकर। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है और बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है लोगों को इस टॉपिक के अंदर। आज हम बात करने वाले हैं हमारे जो AAC block होता है या fly ash brick या Red brick होता है। तो अगर आपका घर बना रहे हो तो आप इन तीनों मटेरियल में से कौन सा मटेरियल आपके घर के लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल होने वाला है, आज हम इस टॉपिक में उसी की बात करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा जो REINFORCE का ऐप है वो अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज़ अभी गूगल प्ले स्टोर पे जाएं और उसको डाउनलोड करें, या आपको जो गूगल जो हमारा ऐप का लिंक है वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, उसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ्री कंटेंट के साथ साथ काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको प्रीमियम कंटेंट मिलने वाला है, जिसमें आपको बहुत ही अच्छे से आप यहाँ पर बार बेंडिंग शेड्यूल सीख सकते हो, रेट एनालिसिस सीख सकते हो, एस्टिमेशन सीख सकते हैं। उसके अंदर आपको हाईवे का, ब्रिज का, ओवरहेड टैंक का जी प्लस टू तो मिलेगा ही मिलेगा, उसी के साथ साथ जी प्लस इलेवन का भी यहाँ पर आपको आ, सारे के सारे प्रोजेक्ट्स मिलने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो में आगे हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को एक एग्जांपल से शुरू करना चाहूँगा। जैसे कि जब भी हम यहाँ पर कोई सी गाड़ी लेने जाते हैं, टू व्हीलर अगर हम लेने जाते हैं, तो यहाँ पर अगर हमें ज़्यादा तेज़ वाली यानी कि ज़्यादा रफ्तार वाली अगर यहाँ पर हमें बाइक चाहिए होती है तो हमें उसके एवरेज से थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। वहीं अगर हमें यहाँ पर अगर ज़्यादा अच्छे एवरेज वाली गाड़ी चाहिए होती है तो हमें क्या करना होता है कि भाई हमें थोड़ी सी जो हमारी कम भागती है गाड़ी या जो थोड़ी सी उसकी स्पीड कम हो उससे हमें करना होता है कॉम्प्रोमाइज़। तो इसी तरह से हमारे कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंस है और यहाँ पर कहना चाहूँगा यहाँ कुछ एडवांटेज है और यहाँ पर कुछ डिसएडवांटेज यहाँ पर होने वाले हमारे इस मटेरियल को लेके। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि हमारा जो तीनों मटेरियल होते हैं उनके साइज़ की। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं हमारे AAC block की। दोस्तों, सबसे पहले AAC block का जो हमारा फुल फॉर्म होता है वो हमारा होता है ऑटोक्लेव एरेटेड कंक्रीट ब्लॉक। उसी तरह से अगर मैं इसकी साइज की बात करूं दोस्तों, अगर मैं इसकी साइज की बात करूं एज पर IS code जो कि हमारा 2185 पार्ट थ्री होता है, तो इसके में हमारे यहाँ पर तीन साइज दिए हुए हैं। सबसे पहला जो साइज दिया है यहाँ पर हमारा 400 बाई 200 बाई 100 का साइज दिया है। दूसरा साइज जो हमारा दिया है यहाँ पर वो हमारा दिया हुआ है 500 बाई 250 और बाई 150 का साइज दिया है। वहीं अगर हम थर्ड और लास्ट साइज की यानी कि सबसे बड़े ब्लॉक की हम बात करें तो यहाँ पर हमारा 600 बाई 300 बाई 250 या 200 का यहाँ पर आप साइज ले सकते हो।
उसकी दूसरी बात, अगर हम यहाँ पर फ्लैश की बात करें या हम यहाँ पर रेड क्ले ब्रिक की बात करें तो इन दोनों का साइज जो दोस्तों यहाँ पर है वो हमारा सेम ही तकरीबन होता है, जो कि हमारा नाइन इंचेस उसकी जो लेंथ होती है वो होती है और उसकी जो थ्री इंचेस होती है उसकी हाइट होगी और वहीं फोर इंचेस उसकी ब्रेड्थ यहाँ पर होगी। सेम साइज हमारा यहाँ पर रेड क्ले ब्रिक के लिए भी होता है, यानी कि nine inches by three inches by four inches, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों उसकी कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ की। यहाँ पर जो सबसे यहाँ पर जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ होती है, यानी कि जो हमारी AAC block की as per again same I S code two one eight five part three के हिसाब से अगर हम देखें तो इसकी जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ होती है वो हमारी थ्री न्यूटन से लेकर five newton per M M square के होती है। वहीं अगर हम यहाँ पर fly ash brick की बात करें तो यहाँ पर 10 से 12 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर की होती है और वहीं अगर हम रेड क्ले ब्रिक की बात करें तो यहाँ पर उसकी जो मिनिमम स्ट्रेंथ होती है वो हमारी 3.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होती है। दोस्तों ये मिनिमम है, इससे भी ज़्यादा की हमारी जो स्ट्रेंथ है वो हमारी आ सकती है। दोस्तों अब हम बात करते हैं, यानी कि ये हमको स्ट्रेंथ देख के ये लगा कि यानी कि अगर हम स्ट्रेंथ के हिसाब से जाएं तो जो सबसे अच्छी जो हमारी स्ट्रेंथ होती है वो हमारी fly ash brick की यहाँ पर हमारी स्ट्रेंथ होती है। दोस्तों अगर हम यहाँ पर ड्राई डेंसिटी की बात करें तो सबसे पहले अगर हम AAC block की बात करें तो उसकी जो ड्राई डेंसिटी है वो 450 से लेकर 1000 केजी पर क्यूबिक मीटर तक होती है। वहीं पर अगर हम यहाँ पर फ्लाई ऐश की बात करें तो यहाँ पर उसकी जो ड्राई डेंसिटी होती है वो हमारी 1700 से लेकर 1850 केजी पर क्यूबिक मीटर तक जाती है। और अगर हम रेड क्ले ब्रिक की बात करें तो 1600 से लेकर 1750 केजी पर क्यूबिक मीटर में जाती है। अगर आपको यहाँ पर AAC block use करना है तो ये जो सबसे पहली चीज जो AAC हमारा जो ब्लॉक होता है वो हमारा सिर्फ फ्रेम स्ट्रक्चर के लिए ही होता है, यानी कि जो उसकी डेंसिटी की अगर हमने देखें तो डेंसिटी के हिसाब से हमें ये पता पड़ता है कि जो हमारा AAC block है वो हमारा ज़्यादा लोड बियर नहीं कर सकता, ठीक है। तो अगर जो हमारा AAC block है वो हमेशा हमारा कहाँ पर यूज होगा, जो हमारा फ्रेम स्ट्रक्चर होगा, यानी कि हमारा कॉलम, बीम या स्लैब बनाने के बाद जो भी हमारा फ्रेम स्ट्रक्चर होता है तो उसके अंदर यहाँ पर हम AAC block को हम ईजिली यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं। वहीं अगर हम फ्लाई ऐश और अगर हम Red brick की बात करें तो वहां पर ये as a load bearing structure भी वहां पर वो यूज हो सकते हैं। दोस्तों आगे हम बात करते हैं हमारे जो वाटर एब्सॉर्प्शन होता है। दोस्तों वाटर एब्सॉर्प्शन से पहले मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा कि अगर हमारा जो ब्लॉक है वो क्या होता है, वो हमारा लाइट वेट होता है। जैसे कि हमने अभी ड्राई डेंसिटी में देखा कि वो हमारा एक बहुत ही हल्का होता है जिसको भी एक बच्चा भी आराम से उठा सकता है, ठीक है। तो अगर हम वाटर एब्सॉर्प्शन की यहाँ पर हम बात करें तो जो वाटर एब्सॉर्प्शन होता है वो हमारा यहाँ पर लेस देन टेन परसेंट होता है अगर हम AAC की ब्लॉक की बात करें। वहीं अगर हम यहाँ पर फ्लाई ऐश की बात करें तो यहाँ पर जो उसका वाटर एब्सॉर्प्शन होता है वो हमारा 6 से 12 परसेंट होता है, यानी कि 6 टू 12 परसेंट होता है। वहीं अगर हम यहाँ पर Red brick की बात करें तो वहां पर उसका जो वाटर एब्सॉर्प्शन होना चाहिए वो आपका लेस देन 20 परसेंट उसका वेट से होना चाहिए। दोस्तों अगर हम इसी चीज़ को यानी कि अगर हम एक बकेट के अंदर हम तीनों को हम डालते हैं, यानी कि हम यहाँ पर AAC ब्लॉक को डालें और यहाँ पर हम फ्लाई ऐश को डालें या हम यहाँ पर Red brick को डालें, तो दोस्तों जो Red brick होगी और जो फ्लाई ऐश होगी वो क्या होगा, वो वहाँ पर जाके सबमर्ज यानी कि वो डूब जाएगी। लेकिन वहीं अगर आप यहाँ पर AAC ब्लॉक को डालोगे तो वो क्या होगा, वो पानी के ऊपर तैरता रहेगा। इसका मतलब क्या है कि वो ज़्यादा यहाँ पर पानी को एब्जॉर्ब नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि उसके अंदर छोटे-छोटे से यहाँ पर वॉइड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपको, अगर आप उसकी कोर देखोगे, अगर आप उसको कट करोगे बीच में से या आप तो उसके अंदर आप जब देखोगे तो वहां पर आपका अंदर तक कोर तक वहां पर पानी प्रेजेंट नहीं होता है। वहीं अगर हम यहाँ पर fly ash brick को या हम Red brick को यहाँ पर अगर हम बीच में से तोड़ के देखेंगे कुछ घंटों के बाद, तो यहाँ पर वो उसके अंदर ईजिली वहां पर वहां पर पानी एब्जॉर्ब हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं वेट की। तो सबसे पहले अगर हम AAC वेट की बात करें तो दोस्तों ये होता है हमारा 14 केजी, जी मात्र 14 केजी का यहाँ पर हमारा ये वेट का होता है। और अगर हम यहाँ पर फ्लाई ऐश की Brick की बात करें तो जो उसका वेट होता है वो हमारा 2.6 केजी होता है। और वहीं अगर हम यहाँ पर Brick की बात करें तो उसका जो वेट हमारा हो जाती है 0.6 केजी यहाँ पर हो जाता है। एक और चीज दोस्तों, अब मैं क्यों कह रहा हूं कि हमारा वेट इसका वैसे आपको देखने को लगा कि उसका वेट ज्यादा होता है और उसका वेट कम होगा, लेकिन मैं इस वजह से कह रहा हूं क्योंकि अगर जो हमारा जो, जो साइज है, यानी कि जो हमारा ब्लॉक का साइज है जो कि नाइन हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड एम एम का साइज है, उसके अंदर जो हमारी जो नंबर ऑफ ब्रिक्स आती हैं वो हमारी नंबर ऑफ ब्रिक्स 8 आ जाती हैं, जी यानी कि 8 नंबर ऑफ ब्रिक उस साइज के अंदर हमारी आ जाती हैं। तो अगर हम उसका वेट करेंगे तो यहाँ पर हमारा काफ़ी ज़्यादा डिफ्रेंशिएट यहाँ पर वेट में हो जाएगा। अगर हम उसको वेट करेंगे तो वही ब्लॉक जो मेरा 14 केजी का ब्लॉक है, अगर हम उसे यहाँ पर Red brick से कंपेयर करेंगे तो वो मेरा 36 केजी हो जाएगा। और वहीं पर अगर मैं इसको फ्लाई ऐश से कंपेयर करूंगा तो उसका जो वेट आ जाएगा वो मेरा तकरीबन 30 से 40 के बीच में यहाँ पर हमारा जो वेट है वो हमारा आ जाता है। तो इसी वजह से आ, मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि वो हमारा जो वेट होता है वो काफ़ी हल्का होता है हमारा AAC ब्लॉक का। दोस्तों अगर हम यहाँ पर वेस्टेज की बात करें तो सबसे पहले अगर हम AAC ब्लॉक के वेस्टेज की बात करते हैं तो दोस्तों जो हमारा AAC ब्लॉक होता है वो एक हमारा यूनिफॉर्म शेप और साइज का होता है। तो उसके अंदर जो भी हमें उसको अगर हमें कट, अगर हमें वहाँ पर हमारा ब्लॉक कम हो जाता है तो हमें क्या करना होता है, हम उसे हैमर से तोड़ नहीं सकते। तो यहाँ पर हमें क्या करना होता है, उसको हमें यहाँ पर जो हमारी ब्लेड होती है, हेक्सा ब्लेड या आप कोई से भी जो ब्लेड कटिंग मशीन होती है, आप उससे भी यहाँ पर उसको कट करके आप इजीली वहाँ पर पुट कर सकते हो। लेकिन वहीं अगर हम Red brick की बात करें तो वहाँ वहाँ पर हमारा जो काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज हो जाता है, यानी कि तकरीबन 10 से परसेंट हमारा वहाँ पर वेस्टेज हो जाता है और वहाँ पर हमारा सही से वो हमारा ब्रेक भी नहीं हो पाती है। और वहीं अगर हम यहाँ पर fly ash brick की बात करें तो यहाँ पर जो हमारा वेस्टेज होता है वो हमारा टू टू फाइव परसेंट का यहाँ पर हमारा वेस्टेज हो जाता है। तो दोस्तों वो हल्का होने के बावजूद इसका मतलब क्या हुआ कि जितना भी जो हमारा डेड लोड जो कि हमारी बिल्डिंग जो बनती है तो उसके अंदर अगर हम यहाँ पर AAC ब्लॉक यूज कर रहे हैं तो जितना भी है जो हमारा डेड लोड होगा वो हमारा यहाँ पर कम हो जाएगा। वहीं अगर हम Red brick की हम बात करें तो उसके अंदर जो हमारा डेड लोड होता है बिल्डिंग का वो काफ़ी यहाँ पर ज़्यादा हो जाता है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर हम अगर हमें यहाँ पर हमारा डेड लोड ख़त्म करना है, रिड्यूस करना है, तो यहाँ पर हम आराम से AAC ब्लॉक का यहाँ पर हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं उसकी अगर कॉस्टिंग की, तो दोस्तों अगर यहाँ पर हमें कोई सी एक वॉल बनानी है तो उसके अंदर फॉर एन एग्जांपल एक वॉल लेते हैं जिसके अंदर हमारी जो Red brick लग रही है वो हमारी 585 नंबर्स लगे। तो दोस्तों उसके अंदर अगर अगर हमारी ब्रिक्स लगेंगे तो उसके अंदर जो हमारे नंबर ऑफ जॉइंट्स लगेंगे वो हमारे यहाँ पर ज़्यादा होंगे। तो उसी के साथ साथ यहाँ पर हमारा जो सीमेंट बैग है वो भी हमारा ज़्यादा लगेगा और उसी के साथ साथ हमारी सैंड भी यहाँ पर ज़्यादा लगेगी। इन द सेम वे अगर हम यहाँ पर हम AAC ब्लॉक के बारे में हम बात करते हैं तो दोस्तों सेम हाइट की अगर हम जो वॉल है अगर वो हम बनाएंगे तो उसके अंदर जो हमारा जो साइज है ब्लॉक का वो हमारा बड़ा है, तो उसके अंदर जो हमारा नंबर ऑफ जॉइंट्स होंगे वो ऑब्वियस सी बात है वो यहाँ पर हमारा कम हो जाएगा। और उसी के साथ साथ जो हमारा मोर्टार है यानी कि इसके अंदर हम एक सीमेंट बेड एडेसिव यूज करते हैं जिसकी जो हमारी मोर्टार जो हमारा लगता है वो हमारा थ्री टू फोर एम एम यहाँ पर हमारा लगता है, ठीक है। तो वो हमारी काफ़ी ज़्यादा जो कॉस्टिंग होती है यानी कि जो हमारी सैंड की कॉस्टिंग होती है और जो हमारी टाइम जो होता है वो हमारा काफ़ी इसके अंदर यहाँ पर हमारा बच जाता है, जिससे कि हमारा जो कॉस्टिंग होती है बिल्डिंग बनाने की वो हमारी काफ़ी यहाँ पर बच जाती है। अगर मैं यहाँ पर AAC ब्लॉक की अगर यहाँ पर हम बात करें तो AAC ब्लॉक के अंदर जो हमारा प्लास्टर होता है वो हमारा उसकी यूनिफॉर्म शेप और साइज की वजह से यहाँ पर हमारा जो प्लास्टर होता है वो भी हमारा काफ़ी कम लगता है। वहीं अगर हम, क्योंकि सिर्फ यहाँ पर कहीं कहीं पर सिर्फ यहाँ पर हम एक्सटर्नली यहाँ पर हम प्लास्टर करते हैं और जो इंटरनल जो प्लास्टर होता है उसके अंदर हम सिर्फ डायरेक्ट जिप्सम लगा के पुट्टी और यहाँ पर हम पेंट कर देते हैं। वहीं अगर हम यहाँ पर Red brick या Red brick की हम बात करें तो Red brick के अंदर जो हमारा जो मोर्टार थिकनेस होती है वो हमारे 15 से 20 एम एम तक हमें लेना पड़ता है और इंटरनल इंटरनल के लिए यहाँ पर हमें अलग से यहाँ पर मोर्टार की क्वांटिटी लेना पड़ता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर हमारी कॉस्टिंग भी काफी ज्यादा यहाँ पर आ जाती है। तो वहीं अगर हम यहाँ पर फ्लाई ऐश की बात करें तो उसके अंदर जो हमारा फ्लाई ऐश होता है उसके अंदर जो हमारे प्लास्टर की जो क्वांटिटी है और जो थिकनेस है वो हमारे यहाँ पर कम हो जाती है, क्योंकि वहां पर जो उसका जो यूनिफॉर्म शेप और साइज के अंदर ये हमारा आता है और ये हमारा बेसिकली मशीन मॉल्डेड होता है, चाहे अगर हम फ्लाई ऐश की बात करें और चाहे अगर हम यहाँ पर AAC ब्लॉक की अगर हम यहाँ पर बात कर रहे होंगे। तो लेकिन इसके कुछ हमारे डिसएडवांटेजेस भी हैं। अगर यहाँ पर कुछ एडवांटेज है तो यहाँ पर हमारे कुछ डिसएडवांटेज भी जरूर हैं। तो अगर हम यहाँ पर डिसएडवांटेज की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, अगर मैं यहाँ पर AAC ब्लॉक के डिसएडवांटेज की बात करूं तो यहाँ पर जो हमारा AAC ब्लॉक है वो हमारा लोड बियरिंग स्ट्रक्चर के अंदर यूज नहीं हो सकता।
लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर का मतलब होता है कि उसके अंदर यहाँ पर हम सिर्फ उसको जो फ्रेम स्ट्रक्चर है उसको हम पहले बनाएंगे, फिर हमें यहाँ पर AAC ब्लॉक को करना होगा, यानी कि पहले हम कॉलम, बीम, स्लैब बना देंगे, उसके बाद फिर यहाँ पर हम हमारा AAC ब्लॉक देंगे। और दोस्तों हमेशा याद रखिए कि यहाँ पर जब भी हम यहाँ पर AAC ब्लॉक बनाएंगे तो वहाँ पर हमें हमेशा फाइबर मेश यहाँ पर या फिर हमें वहाँ पर चिकन मेश जरूर देना है, ताकि वहाँ पर हमारे जो क्रैक्स है वो हमारे डेवलप ना हो। यहाँ पर डिसएडवांटेजेस की बात करें Red brick की, तो यहाँ पर दोस्तों as comparison to the AAC block जो उसका लेबर होता है या जो उसकी कॉस्टिंग होती है वो हम यहाँ पर हमें काफ़ी ज़्यादा महंगी पड़ने वाली होती है। दोस्तों अगर हम यहाँ पर फ्लाई ऐश की बात करें तो जो उसकी जो कॉस्टिंग होती है वो हमारी मॉडरेट होती है, लेकिन जो उसकी स्ट्रेंथ होती है वो हमारी अच्छी स्ट्रेंथ होती है। तो दोस्तों आई होप आपको यहाँ पर एक आपका जो कन्फ्यूजन होगा वो क्लियर हुआ होगा। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। और सबसे मेन चीज़, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, खुद का ख्याल रखें। बहुत बहुत शुक्रिया।